अब जहाँ तक पवन जी की बात है तो उस पर मैं कुछ बोलूँगा नहीं, इसलिए नहीं,
क्यों नहीं बोलिएगा? आप ही के बड़हरा क्षेत्र से वो आते हैं।
लेकिन वो हमारे दल के उम्मीदवार नहीं है। आज का समाचार देख लीजिएगा।
क्या है बताइए, खुलासा कर ही दीजिए हमारे चैनल पे।
नहीं नहीं, नहीं उसकी
रात को ही आप लोगों ने कुछ कर दिया है क्या? क्योंकि कि एक तो karakat को लेकर कह रहा है लोग कि भाई pawan singh वहां पर चुनाव लड़ रहे हैं, pawan singh राजपूत जाति से आते हैं, आप भी राजपूत जाति से आते हैं और आर, आर के सिंह भी राजपूत जाति से आ रहे हैं, उपेंद्र कुशवाहा कुशवाहा जाति से आते हैं। एक सीट मिला है उनको हराने के लिए भाजपा का ये चाल है कहा जा रहा
नहीं, देखिए कुशवाहा जाति के लोग कहीं कुछ गलत नहीं कह रहे हैं। थोड़ी देर के लिए कहीं कोई बात आई थी उपेंद्र जी वो चुनाव जीते और कुछ कहना नहीं।
है। pawan singh साहब की बात होती है कि नहीं? तो समझाया नहीं आपने, आप तो गार्जियन है उनके, आप ही के बड़हरा क्षेत्र के हैं वो, आपको तो
जाकर के खोलिए किसी चैनल को तो एक न्यूज आ रहा है, उसको देखिए।
क्या हम अभी नहीं देखे इसलिए तो पूछ रहे, बता दीजिए।
नहीं,
वो तो तावड़े भी आए हुए थे आरा में, रात को वो रुके हैं विनोद तावड़े, बिहार प्रभारी जो है विनोद तावड़े आरा में रुके हैं कल रात को।
बार बार विनोद नहीं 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 नहीं
नहीं, रात को विनोद तावड़े आते हैं, बिहार प्रभारी आरा में रुकते हैं। आर के सिंह ने कहा था कि कार्रवाई होनी चाहिए। तो, तो बिहार के अभी हम आरा में हैं और आरा लोकसभा क्षेत्र से केंद्रीय ऊर्जा मंत्री यानी कि आर के सिंह चुनाव लड़ रहे हैं। दूसरी तरफ बात करें तो महागठबंधन प्रत्याशी यानी कि सुदामा प्रसाद चुनाव लड़ रहे हैं, जो कि तरारी के अभी वर्तमान में विधायक हैं और वो अब आरा लोकसभा से चुनाव लड़ रहे हैं। चुनावी गणित और चुनावी समीकरण जो है आरा लोकसभा का पिछली दो टर्म से यानी कि 2014 और 2019 दो बार जो है आरा लोकसभा पे कब्जा यानी कि आर के सिंह का रहा। तीसरी बार फिर से मोदी जी ने विश्वास जताया है और आर के सिंह को फिर से टिकट दिया है। इस बार रघुवेंद्र प्रताप सिंह जो कि मोस्ट सीनियर नेताओं में से एक हैं और विधायकों में से भी एक, कई टर्म इन्होंने विधायकी की है और लगातार बड़हरा क्षेत्र में इनकी तूती बोलती है और खासकर आरा लोकसभा क्षेत्र में इनका जो जिस तरीके से प्रभाव है वो लोगों के बीच में दमदार तरीके से रहता है। तो चलिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं रघुवेंद्र प्रताप सिंह जो कि बड़हरा के विधायक हैं और ये आर के सिंह के साथ इस बार चुनावी जो है जिस तरीके से चुनावी गणित होनी चाहिए, किस तरीके से चुनाव में जीत हासिल हो उसके लिए लगे हुए हैं। लेकिन राह जो है वो कठिन होते जा रही है, कई सारे समीकरण उधर उलट पुलट रहे हैं। कई सारे लोगों का कहना है कि जिस तरीके से पहले आर के सिंह जीत सकते थे उतना ही धीरे धीरे टफ होता जा रहा है। क्यों हो रहा है भाई, ये सवाल हम पूछेंगे। हमारे साथ जुड़ चुके हैं रघुवेंद्र प्रताप सिंह, वर्तमान बड़हरा विधायक। कैसे हैं सर?
ठीक है।
और वो तो एकदम मुखर से बोले खातिर एकदम जानल जाए ना, एकदम जनता के बीच में जोन बा कि रघुवेंद्र प्रताप सिंह जो है वो उनकी आवाज़ जो जब चलती है तो एकदम ताल ठोक के चलती है।
ठीक है, लोगों का ऐसा विचार है तो मानता हूँ। तो ताल किसी पर ठोका नहीं जाता है। अपनी अभिव्यक्ति मैं साफ तौर पर रखता हूँ, कहता हूँ जो हमें ठीक लगता है, ये है।
आर के सिंह इस बार चुनाव जीत रहे हैं, अगर जीत भी रहे हैं तो कितने मार्जिन से जीत रहे हैं?
देखिए, आर के सिंह चुनाव जीत रहे हैं। अभी आपने एक बात रखी कि आर के सिंह का चुनाव बहुत टफ होते जा रहा है और जीत की संभावना कुछ क्षणिक लग रही।
कुछ कुछ उसके पीछे जो है कई सारे एग्जाम्पल है, इसलिए मैंने ये बात कहा है।
देखिए, आर के सिंह जब से हमारे मेंबर पार्लियामेंट हुए 2014 से, तब से लेकर के आज तक आर के सिंह ने जितने काम किए और जिस तरह की सुविधा उन्होंने लोगों को दी, आज़ादी के बाद, माफ़ कीजिएगा, मैं भी कुछ दिनों तक हम लोग भी कांग्रेस परिवार के ही सदस्य रहे हैं,
जी, आरजेडी से भी रहे हैं।
हाँ, आरजेडी से भी रहे, जैसी परिस्थिति बनी उसमें आज़ादी के बाद जितने भी सांसद हुए उसमें सबसे अच्छा यदि प्रगति का कोई, कोई किसी ने विचार रखा जिले के लिए तो वो आर के सिंह थे। और एक बात आपसे और बता दूं कि बातें चलती हैं, ये चुनाव है और चुनाव में बातों का चलना स्वाभाविक है, लेकिन अंतिम फैसला होता है एक दो दिन पहले,
जी।
और वो फैसला इस आधार पर होता है कि भाई उत्तेजना में हम कोई ऐसा काम नहीं कर दें कि हमारा भविष्य जो है वो अनिश्चित हो जाए और दुखद हो जाए। ये है। तो कहीं कुछ बातें हैं यदि आप जैसा बता रहे हैं तो ये बातें हैं, बातों का क्या?
नहीं, बात क्या है वो एक सवाल है ना कि कह रहा है लोग कि एक तो karakat को लेकर कह रहा है लोग कि भाई pawan singh वहां पर चुनाव लड़ रहे हैं, pawan singh राजपूत जाति से आते हैं, आप भी राजपूत जाति से आते हैं और आर के सिंह भी राजपूत जाति से आ रहे हैं, उपेंद्र कुशवाहा कुशवाहा जाति से आते हैं, एक सीट मिला है उनको हराने के लिए भाजपा का ये चाल है कहा जा रहा है, भाजपा जो वो हरा रहे हैं तो यहाँ हम हराएंगे, कुशवाहा जाति के लोग ये कह रहे हैं, तो आप इसको कैसे देख रहे हैं?
नहीं नहीं, देखिए, कुशवाहा जाति के लोग कहीं कुछ गलत नहीं कह रहे हैं। थोड़ी देर के लिए कहीं कोई बात आई थी, लेकिन हमारे जो वहाँ कैंडिडेट हैं उपेंद्र कुशवाहा जी, उनके नॉमिनेशन में हमारे दल के सारे वरिष्ठ लोग गए, हमारे सांसद भी गए, आर के सिंह भी गए।
आर के सिंह
तो कहने के लिए लोग कहेंगे, लेकिन वो हमारे उम्मीदवार हैं अब जहाँ तक पवन जी की बात है तो उस पर मैं कुछ बोलूँगा नहीं, इसलिए नहीं,
क्यों नहीं बोलिएगा? आप ही के बरहरा क्षेत्र से वो आते हैं।
लेकिन वो हमारे दल के उम्मीदवार नहीं है।
भाजपा में है ना, अभी भी भाजपा में है pawan singh.
जरा सा ठीक से आज का समाचार देख लीजिएगा।
क्या है बताइए, खुलासा कर ही दीजिए हमारे चैनल पे।
नहीं नहीं, नहीं उसकी जरूरत आप देख लीजिएगा, उस, उससे मतलब नहीं है।
क्या क्या होने जा रहा है? भाजपा मतलब सदस्यता खत्म करेगी क्या pawan singh का?
एक मिनट सुनिए, किसी भी व्यक्ति के बारे में पवन जी हो या कोई हो, हम कोई कमेंट इसलिए नहीं करेंगे कि आदमी अपने इच्छा से कोई फैसला करता है, तो फैसला करता है तो उसका भविष्य क्या होगा नहीं होगा ये तो उसको पता है। और हम तो हमेशा ये चाहेंगे कि जो हमारे उम्मीदवार हैं, जो हमारे उम्मीदवार हैं वहाँ से उपेंद्र जी, वो चुनाव जीतें। और इसके लिए कहीं कोई दो मत नहीं है। दल ने उनको उम्मीदवार बनाया है अपने सहयोगी साथी के चलते, तो हमारा प्रयास है कि ज़्यादा से ज़्यादा वोटों से जीते। कौन क्या कहता है नहीं कहता है ये लोगों की बात है, उसमें कुछ कहना नहीं।
pawan singh साहब की बात होती है कि नहीं?
नहीं, pawan singh से इधर हमारी कोई बात नहीं हुई।
तो समझाया नहीं आपने, आप तो गार्जियन है उनके, आप ही के बरहरा क्षेत्र के हैं वो, आपको तो
आदमी जब बालिग हो जाता है तो बहुत सी बातों को समझाना ज़रा मुश्किल होता है। पवन बचपन से हमारे साथ बहुत नज़दीक रहे, आज भी हैं, लेकिन चुनाव के बारे में उन्होंने जो फैसला किया तो उसमें उन्होंने कोई सलाह नहीं ली। हाँ, यदि सलाह लेते तो मुझे जो उचित समझ में आता मैं उनसे ज़रूर कहता, लेकिन आज तो वो चुनाव लड़ रहे हैं, उसमें मुझे कुछ
भाजपा क्यों नहीं उनको हटा रही फिर? या कुछ कोई कोई कठोर कठोर जो है निर्णय क्यों नहीं ले रही है pawan singh का?
आप जरा
आर के सिंह ने तो बोला ना कि सदस्यता रद्द करनी चाहिए। आर के सिंह तो खुले तौर पे कह रहे हैं कि pawan singh का सदस्यता रद्द होना चाहिए या कठोर निर्णय लेना चाहिए, कार्रवाई होनी चाहिए।
नहीं नहीं, हम आपको एक बात कहेंगे कि क्या होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, इसका फैसला मैं करने वाला कोई नहीं हूँ। एक बात, जो दल के हमारे वरिष्ठ साथी हैं, जो हमारे दल में उच्च स्थान पर हैं, जिनको निर्णय लेने की क्षमता है, तो उन्होंने उन्हें ही निर्णय लेना है। हम आपको ज़रूर कहेंगे कि अभी आप किसी टेलीविज़न के सामने बैठ जाइए, जाकर के खोलिए किसी चैनल को, तो एक न्यूज़ आ रहा है, उसको देखिए।
जी क्या हम अभी नहीं देखे इसलिए तो पूछ रहे, बता दीजिए।
नहीं, आप आप देखिए, आप देखिए, और उससे हमको कोई ये नहीं है, चूँकि चूँकि कोई फैसला पार्टी के वरिष्ठ नेता और पार्टी के वरिष्ठ पदाधिकारी ही करते हैं, और इसमें
विनोद तावड़े भी आए हुए थे आरा में, रात को वो रुके हैं विनोद तावड़े।
बार बार विनोद
बिहार प्रभारी जो है विनोद तावड़े आरा में रुके हैं कल रात को।
विनोद तावड़े जी आरा में इसलिए रुके थे कि हम लोगों के साथ उनकी बैठक हुई कि इस चुनाव को हम लोग किस तरीके से ये करें, मैनेज करें कि ज़्यादा से ज़्यादा मतों से हमारे कैंडिडेट यहाँ से चुनाव जीतें, इसके लिए आए थे।
जी
लेकिन मैं आपको एक एडवाइस कर रहा हूँ कि ज़रा चैनल देखो यार, आप जाके देखो क्या चल रहा है, सब पता चल जाएगा।
जी अच्छा,
हम बीच में कहीं नहीं हैं, ना हम बीच में पड़ने वाले हैं। चूँकि
रात को ही आप लोगों ने कुछ कर दिया है क्या? क्योंकि
भैया देखो, नहीं नहीं नहीं
नहीं, रात को विनोद तावड़े आते हैं, बिहार प्रभारी आरा में रुकते हैं, आर के सिंह ने कहा था कि कार्रवाई होनी चाहिए, तो फिर
तो हमारे उम्मीदवार जो खड़े हैं आर के सिंह जी, वो कैसे अच्छे मतों से सफल हों, इसके लिए उन्होंने एक बैठक बुलाई थी जिसमें हम लोग लिमिटेड लोग थे जिनसे उन्होंने सलाह ली और रात्रि काफ़ी हो गई थी, बारह बारह साढ़े दस ग्यारह बजे तक तो ज़रूर, ग्यारह बजे तक।
कब तक मीटिंग चली आपकी रात?
उसके बाद रात काफ़ी हो गई तो हम ही लोगों ने आग्रह किया कि आज पटना मत जाइए, हम बिहटा वगैरह के पास कहीं रोड जाम भी था तो वो ठहर गए।
अच्छा,
ये
और आज टीवी पे आ गया ब्रेकिंग।
नहीं, टीवी पर क्या आया हमने भी देखा, तो आप लोग भी देखो। इसलिए भैया हमको कहीं आप इन्वॉल्व मत करें, इसलिए कि मेरे साथ कई तरह की पाबंदियां हैं। जब मैं
आप तो खड़ा खड़ा बोलते हैं, आपको तो कोई किसी चीज का डर भी नहीं रहता है, कोई डर भय नहीं है।
नहीं, डिसिप्लिन का ख्याल रखना है आप, प्लस ये चुनाव का समय है, मेरे मुंह से कोई ऐसी बात नहीं निकल जाए जो कि हमारे कैंडिडेट के विपरीत चला जाए। तो ऐसी बातों पर जहाँ कहीं कोई कंट्रोवर्शियल मामला आता है तो या तो मैं कोई फैसला करके सुना देता हूँ, और जहाँ उचित नहीं समझता हूँ वहाँ चुप रहना ही बेहतर समझता हूँ।
अच्छा, आ, आ, ये तो हो गया पवन सिंह का जो रिलेटेड था। अमरेंद्र प्रताप सिंह एक विधायक तो दिख रहे हैं बड़हरा के, जो कि मोस्ट सीनियर आप, दूसरे मोस्ट सीनियर जो है आरा के विधायक, आरा के विधायक है, वो नहीं दिख रहे हैं। कहाँ है अमरेंद्र बाबू? कहाँ है रघुवेंद्र बाबू? दिख रहे हैं, अमरेंद्र बाबू नहीं दिख रहे हैं। नाराजगी है क्या अमरेंद्र बाबू की?
नहीं नहीं नहीं
कहीं नहीं दिख रहे हैं, बहुत कम जगह।
नहीं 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 अमरिंदर बाबू नहीं नहीं, आप लोग नहीं देखे, अमरिंदर बाबू सब जगह थे। जिस दिन नॉमिनेशन हुआ उस दिन हमारे बगल में ही बैठे थे। जब चिराग आज की मीटिंग में वो गए हुए हैं राम लला का दर्शन करने अयोध्या, तो वो पहले से उनका फिक्स था, आज शाम तक या कल सुबह तक आ जाएंगे।
आज के मीटिंग में नहीं थे। अच्छा,
और वो उनके सभी जो कार्यकर्ता साथी हैं, जो दल के पदाधिकारी हैं शहर में या बाहर, सारे के सारे लोग बहुत अच्छी तत्परता से लगे हुए हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद समय दिया। फिर बात करेंगे और भी कई सारे मुद्दों पे। बहुत बहुत।
आप लोग यंग लड़के हैं, इसी तरह जीवन में आगे बढ़िए।